1. नहाने के बाद एक गिलास गुनगुने पाने में काला नमत मिला कर पीने से व्यक्ति बहुत कम बिमार पढ़ता है और उसका पेट साफ रहता है 2. दातों का खटापन दूर करने के लिए बादाम का सेवन करें 3. पानी में गुलाब का अर्ग डाल कर पिया करो चेहरा हमेशा जवान रहेगा 4. दिल के मरीज को सेव का मुरब्बा खाना चाहिए बहुत फाइदा होगा 5. मुह से बदबु आने लगे तो जामुन खाओ 6. मुह के चाले दूर करने हैं तो सुस्क धनिया चूसते रहा करो 7. रोजन एक छोटी इलाईची जरूर खालिया करो बहुत फाइदा होगा 8. आखों की रोशनी अच्छी रखनी है तो पैरों के तल्वों में सर्सू के तेल की मालिश करे 9. हरी मिर्च की चटनी बना कर खाने से चहरी की जूरियां खत्म हो जाते हैं 10. आदे सिर में दर्द रहता हो तो जूस का अधिक से अधिक सेवन करे 11. तीन सफेद भी सफेद नमक, सफेद चीनी वे सफेद मैदा का प्रियोग कम से कम करे 12. दूद के साथ काली मिर्च का सेवन करने वाला व्यक्ति हमेशा जवान रहता है 13. अगर आपको ठकावट मैसूस होने लगे तो आप भैस का कच्चा दूद पी लिया करो बदन में चुस्ती आ जाएगी 14. अगर आपको कोई बड़ी बिमारी लग जाए तो जितना हो सके उतनी रोटे कम खाएं और ताजे फल का अधिक से अधिक सेवन करे 15. प्याज को ओपर से छील कर कुछ देर के लिए फ्रीज में रख दे इस से प्याज काटते वक्त आसू नहीं आएंगे 15. छोटे नुसके बड़े फाइदे 15. दूद में सोब डाल कर पीने से चहरे का रंग गोरा होता है और जूरिया नहीं पड़ती 16. थंदा दूद पीना पुर्षों के लिए बहुत फाइदे मंद होता है जो शरीर की कमजोरी को दूर करता है 16. रोजाना सुबह के समय टमाटर खाने से आपके बाल कभी सफेद नहीं होंगे 16. जिनको जादा नीद आती हो वो जब भी शरीर में सुस्ती आने लगे तो हलका गरम पानी में काला नमक डाल कर पी लें इससे सुस्ती नहीं होगी 16. जिनका पेट साफ नहीं रहता वो रात को दूद में खजूर डाल कर पीए 16. सोने से पहले गुनगुना पानी पीने की आदर डालने इससे आपके गुर्दे हमेशा साफ रहेंगे 17. छोटे बड़ों की एलर्जी का बहतरे नुस्का नहाने के बाद थोड़े से सरसों के तेल में चंद बुंदे पानी की सामिल करके गीले शरीर पर लगाओ और तोलिया इस्तिमाल ना करें 18. गन्ने का रस दोफैर को पीने से आखों में चमक आती है 19. पैसाब रोकने से लकवे की बिमारी हो सकते है 20. पानी हमिशा तीन सासों में पीना चाहिए इससे फेफड़े स्वस्त रहते है 11. जादा मिठी चीजे खाने से चेहरे पर जूरिया जल्दी पढ़ जाते है 12. अंगूर खाने के बाद कभी भी पानी ना बिये इससे बहतें किसम का हेजा हो सकता है वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें और अगर हमारे चैनल पर नए आये हैं तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करें आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद